Hello friends, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to iTube classes. दोस्तों, जैसा कि आपको टाइटल से पता चल रहा है कि आज का टॉपिक क्या होने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक करंट अफेयर का टॉपिक है जिसका नाम है start treaty. अभी अभी जो है start treaty को रिन्यू किया गया है अगले पाँच साल के लिए, इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप यूट्यूब के अलावा हमारे दूसरे चैनल पे भी, हमारे दूसरे नेटवर्क्स पे भी हमसे जुड़ सकते हो। आप इंस्टाग्राम पे हमारे साथ जुड़ सकते हो, जहाँ पे हमारा हैंडल है itube classes underscore U P S C. आप यहाँ पे हमें जाके फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो हमें जो है टेलीग्राम पे भी आप लोग है फॉलो कर सकते हैं, itube classes underscore U P S C, यही हमारा हैंडल है। अगर आप चाहते हो कि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ो, अगर आप चाहते हो कि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में एंट्री करो जहाँ पे हम लोग जो है रोज़ न्यूज़पेपर शेयर करते हैं, करंट अफेयर शेयर करते हैं, मैगजीन शेयर करते हैं और बहुत सारा जो है मटेरियल हम लोग शेयर करते हैं, तो आप हमारे जो है व्हाट्सएप ग्रुप पे भी जुड़ सकते हो। व्हाट्सएप व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ने का जो तरीका है वो ये है कि आप इंस्टाग्राम पे आइए, आप हमें एक मैसेज सेंड कीजिए, हम आपको जो है यहाँ से व्हाट्सएप का लिंक भेजेंगे, तो उसके थ्रू आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हो, राइट। चलिए, तो हम लोग आज के टॉपिक के बारे में बात करते हैं जो आज का हमारा मेन टॉपिक है, राइट। चलिए, new start treaty. New start treaty बहुत न्यूज़ में है। क्यों न्यूज़ में है? देखिए, ये जो treaty है वो अमेरिका और russia, इन दोनों के बीच में एक treaty है। वैसे तो अमेरिका और russia जो है वो दो अलग-अलग जो है ग्रुप्स का पार्ट हैं, right. There is a rivalry going on between them like for so many decades, right, and they were in engaged in cold war. यही दो मेन पार्टी थी जो Cold war में एंगेज थी। सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद वर्ल्ड जो है वो दो पोल्स में बंट गया था, पावर पोल्स में। एक की तरफ जो है अमेरिका था जो कैपिटलिस्ट क्लास को जो है रिप्रेजेंट कर रहा था, दूसरी तरफ russia था जो कम्युनिस्ट या सोशलिस्ट ब्लॉक को जो है वो फॉलो कर रहा था। इंडिया जो है हिस्टोरिकली वो russia के ज़्यादा क्लोज रहा है because socialist, socialist, socialist economy है, तो इंडिया थोड़ा उसकी तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड था स्टार्टिंग पॉइंट से ही। लेकिन इन दोनों कंट्रीज़ ने जो है because cold war के दौरान दोनों कंट्री एक दूसरे को लेके जो है वो प्लान्स करती रहती थी, एक लगातार एक थ्रेट बनता रहता था कि कभी भी जो है थर्ड वॉर हो सकता है, क्योंकि टेक्टिकली जो है बहुत एंगेज रहते थे एक दूसरे के अगेंस्ट। लेकिन फिर भी दोनों कंट्रीज़ ने एक सोल्यूशन निकाला कि एक जो है हम लोग उसके बारे में कुछ करें ताकि दुनिया के ऊपर जो ये थ्रेट है इसको थोड़ा सा कम किया जा सके। चलिए, तो ये जो न्यूज़ है वो अ, अ, क्यों हमें पढ़ना चाहिए, हमारे एग्जाम के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए, जो एक start treaty दोनों कंट्रीज़ के बीच में थी जिसे कहा जाता है new start treaty, 2021 में फिफ्थ ऑफ फेब 2021 में वो एक्सपायर हो गई थी। अभी जो है उसको पाँच साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, इसीलिए न्यूज़ में है। ये treaty क्या है, इसके प्रोविजंस क्या है, वो हम थोड़ा सा आगे देखेंगे, लेकिन न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि इसको एक्सटेंड कर दिया गया है फर्दर पाँच साल के लिए। new start treaty, हर जगह पे इस treaty का यही नाम लिया जाता है ये, लेकिन ये इसका अनऑफिशियल नेम है। ऑफिशियल नेम है इसका measures for the further reduction and limitation of the strategic offensive arms, ये इसका ऑफिशियल नेम है।
चलिए, तो <clears throat> what is the new start treaty, ठीक है, new start treaty जो है वो यूनाइटेड नेशन और रशियन फेडरेशन इनके बीच में एक TREATY है। किस चीज को लेके है? इस चीज को लेके है कि उनको अपना स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स की जो संख्या है, उसकी जो डिप्लॉयमेंट है, इसको कम करना है। अब ये स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म क्या होता है? देखिए, स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म का मतलब आप जो है न्यूक्लियर वॉरहेड से लगा सकते हो, न्यूक्लियर वॉरहेड। और ये न्यूक्लियर वॉरहेड भी दो तरह का होता है, एक होता है टैक्टिकल, दूसरा होता है स्ट्रेटेजिक। टैक्टिकल वॉरहेड वो होते हैं, टैक्टिकल ऑफेंसिव आर्म्स वो होते हैं जो युद्ध के दौरान दुश्मन देश के टारगेट पे जो है वो उसको टारगेट के ऊपर डालने के लिए किए जाते हैं। जैसे वहाँ पे कोई उनका एयरबेस हुआ उस पे डाल दिए जाएँगे, कोई वहाँ का और दूसरी कोई ऐसा कोई वहाँ का न्यूक्लियर कोई एक स्टोरेज कोई पॉइंट है वहाँ पे डाल दिया जाता है, तो उसको बोलते हैं टैक्टिकल। एक होता है स्ट्रेटेजिकल ऑफेंसिव आर्म्स, जो दुश्मन के अंदर टेरिटरी में उनके सिटीज़ पे अटैक करने के लिए किया जाता है, उनके एयरपोर्ट्स पे, उनके सिटीज़ पे, उनके जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं या न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उन पे अटैक करने के लिए स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स होता है, राइट। तो ये दुश्मन देश के डीप जाके जो है कहीं उसकी टेरिटरी में जाके उस पे सिविलियंस को टारगेट बेसिकली किया जाता है। और स्ट्रेटेजिक जो ऑफेंसिव आर्म्स होते हैं ये टैक्टिकल्स के कंपैरिजन में काफ़ी स्ट्रोंग होते हैं, तो इसे कहा जाता है स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स। क्योंकि ये आम जनता के लिए बहुत ज़्यादा थ्रेटनिंग होते हैं, तो इसको इनका जो है रिड्यूस करने की एक मुहिम छिड़ी, एक TREATY हुई जिसका नाम है new start treaty, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स के लिए, टैक्टिकल के लिए नहीं है, ठीक है। एक आपको ध्यान पर ये देने वाली बात है। 2010 में इसको साइन किया गया, लेकिन 2011 में जो है ये कंप्लीटली एनफोर्स इसको किया गया 2011। और इसका जो लिमिट था वो है 10 इयर्स, 10 इयर्स यानी कि फरवरी 2021 में ये एक्सपायर हो रही थी, लेकिन अभी इसको 5 साल के लिए 2026 के लिए दोबारा से एक्सटेंड कर दिया गया है। थोड़ा सा डिटेल में हम इसके बारे में अभी देखेंगे, लेकिन पहले जो है थोड़ा सा बैकग्राउंड देखते हैं कि जो new start treaty है इसका आया कहाँ से। देखिए, हम लोग देखते हैं कि अमेरिका और रशियन जो है दुश्मन हैं आपस में, लेकिन फिर भी वो दो दुश्मन देश हैं आपस में एक ऐसी TREATY क्यों कर रहे हैं जिसकी वजह से उनका जो उनका जो न्यूक्लियर आर्सेनल है, उसका जो वॉर हेड है, उनकी डिप्लॉयमेंट को कम करना पड़े। कुछ ना कुछ तो रीजन इसके पीछे होगा। अब ऐसा तो नहीं है कि ये TREATY एक दिन में आ गई होगी, इसके पीछे काफ़ी बहुत सालों की एक स्टोरी है जिसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। तो ये जो स्टार्ट टू TREATY है, इससे पहले एक स्टार्ट वन TREATY भी हुआ है। स्टार्ट वन TREATY कब हुआ था? ये हुआ था थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई 1991 के अंदर में।
जब उस टाइम पे जो है सोवियत यूनियन, यानी कि जो पहले जो russia का नाम हुआ करता था सोवियत यूनियन, वो कमज़ोर पड़ रहा था। तो 1990s 1991 में जो है वो कमज़ोर पड़ रहा था। उस टाइम पे अमेरिका जो है काफ़ी पावरफुल था। वैसे तो दोनों पावरफुल थे, लेकिन russia थोड़ा सा कमज़ोर होता चला जा रहा था इकोनॉमिकली, स्ट्रेटेजिकली। तो दोनों ने जो है 1991 में एक आपस में TREATY की, जिसे कहा जाता है strategic arms reduction treaty. Strategic arms reduction treaty, actually START इसका एक शॉर्ट फॉर्म है, strategic, S T for strategic arms reduction treaty. किस किस के बीच में हो? जो उस टाइम पे USA के जो प्रेसिडेंट थे जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश, यानी कि जो ये वाले बुश थे जॉर्ज बुश, इनके फादर थे वो एच डब्ल्यू बुश, और सोवियत प्रेसिडेंट थे मिखाइल गोर्बाचेव, ठीक है। इन दोनों के बीच में 1991 में स्ट्रेटेजिक आर्म्स TREATY हुई, जिसके और ये जो है इंप्लीमेंट कब हुई? 1994 में। अब तीन साल का समय लग गया। क्यों लगा? क्योंकि 1991 में जो है russia टूट गया, वो यूक्रेन उसमें से अलग हो गया, कजाकिस्तान अलग हो गया, तुर्कमेनिस्तान, तो बहुत सारी कंट्री जो है सोवियत यूनियन का जो हिस्सा थी पहले वो टूट गई। तो russia उस टाइम पे काफ़ी जो है डिस्टेबलाइज हो रहा हो रहा हुआ पड़ा था, ठीक है, इंटरनल बहुत सारे क्लैश हो रहे थे, तो इसी वजह से इसको तीन साल जो है उसको साइन करने में लग गया। इसकी जो ड्यूरेशन थी वो थी 15 इयर्स तक, यानी कि 1994 में ये एनफोर्स हुआ और इसके बाद 15 इयर्स आप देख लो तो two thousand, two thousand nine, two thousand nine तक जो है इसका समय सीमा थी, 2009 तक, that was the deadline, उसके बाद वो एक्सपायर हो जाएगा, राइट, 2009 में। देखिए तो कौन कौन सी पार्टीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया? United States, Russia Federation, Belarus, Kazakhstan and Ukraine. अब पहले Ukraine, Kazakhstan, Belarus they were part of Russian Federation, but इनमें से जो है जो न्यूक्लियर वॉरहेड है वो सिर्फ और सिर्फ russia के पास थे। हालाँकि यूक्रेन के अंदर भी russia ने बहुत सारे अपने न्यूक्लियर वॉरहेड को एस्टेब्लिश किया हुआ था, लेकिन बाद में जब वो जो टूट गया यूक्रेन उससे, लेकिन वो सारे के सारे वॉरहेड जो है यूक्रेन से वापस russia लेके जाए गए। तो ये सारे के सारी पार्टी इसमें इन्वॉल्व थी, लेकिन जो मेजर रोल था वो अमेरिका और russia का ही था, ठीक है। That was your START one treaty. अब इसका जो है एम क्या था, what was the motive behind START one treaty? Motive वही था जैसा कि नाम से पता चलता है, strategic arms reduction treaty, strategic arms reduction treaty. तो दोनों कंट्रीज ने इस TREATY के अंदर ये एक एम था, इसका मोटिव था, एक लिमिटेशन रखा गया। देखिए ये it's a treaty, it's not a convention. Treaty और कन्वेंशन में ये फर्क होता है कि TREATY जो होती है वो लीगली बाइंडिंग होती है, उसके अंदर प्रॉपर प्रोविजंस होते हैं, कानून होता है जिसको आपको फॉलो करना पड़ता है। तो इसके अंदर ये था कि दोनों कंट्री यानी कि russia और अमेरिका जो है एक लिमिट रख दिया उन्होंने, कितना लिमिट रखा? 1600 delivery vehicles and 6000 warheads. Warhead का मतलब जो है जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं कि आप देखो एक तरफ russia है, एक तरफ अमेरिका है, दोनों ने क्या कर रखा है, अपने अपने जो न्यूक्लियर वॉरहेड है उनको डिप्लॉय कर रखा है, एक ऐसी पोजीशन में उनको सेट कर रखा है कि अगर युद्ध का समय आएगा तो अमेरिका जो है russia पे अटैक कर सके, russia जो है अमेरिका पे अटैक कर सके। लेकिन दोनों के पास न्यूक्लियर वॉरहेड है भैया, तो नेचुरल सी बात अगर युद्ध हुआ और दोनों ने अपने न्यूक्लियर वेपन्स का यूज किया तो नुकसान तो पूरी दुनिया को होगा। तो इन्होंने क्या किया, उसके लिमिटेशन रख दिया कि देखिए आप 1600 डिलीवरी व्हीकल्स जो है उसको डिप्लॉय कर सकते हो, इसके एक्स्ट्रा अगर आपने डिप्लॉय कर रखा है तो अपने आपको उसको हटाना पड़ेगा। डिलीवरी व्हीकल क्या होते हैं, जहां पे हम लोग जो न्यूक्लियर वो हमारा वेपन होता है उसको हम लोग एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाते हैं उसको डेटोनेट करने के लिए। ये आपकी कोई सबमरीन भी हो सकती है, ये आपका कोई बॉम्बर प्लेन भी हो सकता है, ये आपका कोई दूसरा तरीका भी हो सकता है, ठीक है। तो 1600 उन्होंने लिमिट कर दिया कि हर कंट्री जो है 1600 तक कर सकती है। हालांकि 1600 भी सुनने में बहुत ज़्यादा लग रहा है, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा है, आ, लेकिन उन्होंने एक लिमिट रखा, चलिए 1600 तक हम लोग इसको करेंगे। 2009 इसकी जो है वो लिमिट रखी गई क्योंकि 15 साल के लिए था, तो 2009। इनमें इसमें इन्होंने ये किया कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल और सबमरीन लोडेड बैलिस्टिक मिसाइल इनको बैन कर दिया गया। अब इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल वो होती हैं जिनकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि five thousand metre, fifty five hundred metre, बहुत ज़्यादा रेंज होती है, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में जा सकती हैं। यानी कि russia के अंदर जो मिसाइल है वो जो अमेरिका में जो है डीप जाके वो अटैक कर सकती हैं, उनको बोलते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, बहुत लॉन्ग रेंज की होती हैं। और सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल वो होती हैं जो सबमरीन से भी हम लोग उसको लॉन्च कर सकते हैं। तो इनकी कंस्ट्रक्शन पे बैन कर दिया गया कि आप लोग जो है कोई पहले वाली आपकी जो पास बनी हुई है उनको बने रहनी है, लेकिन नए वाली आप कंस्ट्रक्ट नहीं करोगे, उस पर बैन कर दिया गया। That was the obligation behind start one treaty, ठीक है। देखिए जैसे ये आपका पिक्चर में यहाँ पे दिखाया जा रहा है, ये इसको ये it's a missile, it's a missile. Missile सिर्फ और सिर्फ वॉरहेड को या आपका जो बॉम्ब होता है उसको लेके जाने का एक तरीका होता है। मिसाइल खुद में वेपन नहीं होता है, मिसाइल के साथ अटैच करके हम वेपन को एक जगह से दूसरी जगह डिलीवर करते हैं। तो एक जो बड़ी मिसाइल होती है उस पर आप दो, तीन, चार, पाँच, आठ, दस छोटे छोटे वेपन्स अटैच कर सकते हो और वो एक जगह से दूसरी जगह पे उसको डिलीवर करेगा। तो missile is just a delivery mechanism, missile itself is not a weapon as such. तो स्टार्ट वन TREATY के अंदर ये ऑब्लिगेशन लगा दिया गया कि कोई भी अगर बैलिस्टिक मिसाइल है तो उसके ऊपर 10 से ज्यादा वॉरहेड आप अटैच नहीं कर सकते हो। बैलिस्टिक मिसाइल वो मिसाइल होती हैं जिनकी ट्रेजेक्ट्री जो है वो ऐसी होती है, पहले वो नीचे से ऊपर जाती है, मैक्सिमम हाइट तक जाती है, मैक्सिमम हाइट के बाद वो फिर नीचे आती है, जैसे फुटबॉल होती है ना, that's a trajectory. तो ये बैलिस्टिक मिसाइल की होती है। तो ऐसी कुछ कंडीशन रखी गई थी स्टार्ट वन TREATY के अंदर।
ठीक है। लेकिन जब ये TREATY चल रही थी, देखिए TREATY जो है वो 1995 में एनफोर्स हुई, 2009 में जो है वो इसकी जो लास्ट डेट थी। इसी बीच में एक छोटी सी TREATY और हुई, इसी के बीच में एक छोटी सी TREATY और हुई 2002 में। 2002 में एक छोटी TREATY हुई जिसको बोलते हैं S O R T, S O R T, S O R T, ठीक है, स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव रिडक्शन TREATY। ये TREATY भी कुछ ऐसी, इसका जो मोटिव है, इसका मोटिव भी वही है जो, जो start treaty का था, ठीक है। 2002 में साइन किया गया, 2003 में एनफोर्समेंट हुआ, ठीक है। इसका मोटिव भी वही था कि जो न्यूक्लियर वॉरहेड है उनकी संख्या को कम कीजिए। यूनाइटेड नेशन और फेडरेशन और Russia फेडरेशन और United States के बीच में ये हुआ था, ठीक है। लेकिन इसके अंदर जो है कुछ जो ऑब्लिगेशन थी वो थोड़ी सी अलग थी स्टार्ट से, कि आपके जो वॉरहेड हैं, न्यूक्लियर वॉरहेड हैं, उनकी संख्या जो है 1700 से 2200 के बीच में होनी चाहिए। और इन्होंने जो एक कमीशन बनाया जिसको बोलते हैं बायलैटरल इम्प्लीमेंटेशन कमीशन, कि हर साल आपने जो भी इनिशिएटिव लिए हैं उसको कम करने के लिए आप लोग यहाँ पे बैठेंगे साल में दो बार, और आप उसके बारे में चर्चा करोगे कि आपने जो ये ऑब्लिगेशन है आपने इसको फॉलो किया है कि नहीं किया है, वो सारी की सारी चीज़ें। लेकिन ये जो सोर्ट TREATY थी इसका काफ़ी ये, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग TREATY नहीं थी, क्योंकि इसके अंदर कोई ऐसा मैकेनिज्म था ही नहीं जिससे ये पता लगाया जा सके कि जो दुश्मन कंट्री है कि वो एक्चुअल में इनको फॉलो कर रही है कि नहीं कर रही है। इसका जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक TREATY का वो ये था कि कोई भी कंट्री यानी कि अमेरिका जो है या Russia जो है वो तीन महीने का नोटिस देके इस TREATY से इक्वली बाहर आ सकते थे एकदम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये इसका नुकसान था TREATY का। लेकिन अब देखिए 2002 में ये TREATY हुई थी, थ्री में, और इसकी ड्यूरेशन थी 10 साल, यानी कि 2012 में ये TREATY जो है एक्सपायर हो रही थी 2012 में। लेकिन इस TREATY के जो है एक्सपायर होने से पहले ही हमने जो है एक और TREATY कर दी जिसे कहा जाता है new start treaty, new start treaty, ठीक है। 2012 में सोर्ट जो है वो एक्सपायर हो रही थी, लेकिन उसके एक्सपायर होने से पहले ही हम लोगों ने जो है एक और TREATY की जिसे कहा जाता है new start treaty। तो अगर आप मतलब इसको इस सेंस में समझो कि जो new start treaty है इसने सोर्ट TREATY को जो है वो सरपास कर दिया कंप्लीटली, ठीक है, सप्रेस कर दिया उसको। 2008 में जो है इसको साइन किया गया और 2011 में ये फोर्स में आया। इसका जो ड्यूरेशन है वो है 10 साल, यानी कि 2021 में ये एक्सपायर हो रही थी फिफ्थ ऑफ फेब 2021। दोबारा से वही दोनों कंट्री हैं, United States और Russia, जो इसका पार्ट हैं। अब इस new start treaty के अंडर में क्या क्या है? new start treaty के अंदर जो वो डिप्लॉयमेंट है स्ट्रेटेजिक वॉरहेड्स की, यानी कि जो न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं उसकी संख्या जो है 1550 कर दिया गया, यानी कि दोनों कंट्री जो है वो इतने को अलाउ है, आप इतने को डिप्लॉय कीजिए, इससे ज़्यादा डिप्लॉय आप नहीं कर सकते हो। That was the thing.
The treaty also includes an aggregate limit of 800 deployed and non-deployed ICBM यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, SLBM यानी कि submarine launched ballistic missile and heavy bomber equipped for the nuclear armaments. यानी कि जो आप इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल होती हैं जो आपके nuclear weapon को लेके जाती है, या सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल होती है, एक सबमरीन होती है, या फिर आपके बड़े बड़े बॉम्बर होते हैं, बड़े बड़े जहाज होते हैं जिसके थ्रू आप, जिसमें रख के आप वो nuclear weapon को लेके जाते हो, जैसे जैसे हिरोशिमा और नागासाकी में हुआ था, बॉम्बर का यूज़ किया गया था। तो उन्होंने कहा कि इस तरह के जो भी आपके पास साधन हैं nuclear weapon को लेके जाने के लिए, उनकी संख्या जो है आप एट हंड्रेड से ज़्यादा नहीं कर सकते हो, ठीक है, एक हंड्रेड से ज़्यादा नहीं कर सकते हो, और न्यूक्लियर वॉरहेड की संख्या आप जो है फिफ्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी से नीचे ही रखोगे। That was the thing. इस TREATY ने एक चीज़ और कही कि आप लोग जो है, जो नया वेपन जो है वो वो बनाइए, उसके ऊपर कोई दिक्कत नहीं है। This treaty does not place any constraints on the testing, deployment, development and deployment of the current और planned US missile defence programme. यानी कि अभी जो USA के अंदर करंट में प्रोग्राम चल रहे हैं उसके ऊपर किसी तरह का कोई रोक टोक नहीं है। आप उसको मॉडिफाई कर सकते हो, आप नया सिस्टम डेवलप कर सकते हो, आप टेस्टिंग कर सकते हो, उसके ऊपर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये TREATY देखिए, सोर्ड TREATY का जो सबसे बड़ा नुकसान वो यही था कि सोर्ड TREATY इंप्लीमेंट होती रहे, ऐसा हमारे पास कोई जो है स्ट्रॉन्ग मैकेनिज्म नहीं था। अब दोनों कंट्री ने आके TREATY तो कर ली, अब वो अपने TREATY को फॉलो कर रहे हैं उसको या नहीं कर रहे हैं, इसका पता कैसे लगेगा। new start treaty के अंदर जो है इसके लिए एक उन्होंने बहुत बढ़िया प्रोविजन रख दिया। उन्होंने ये कहा कि हम हर साल एक दूसरे की जो फैसिलिटीज हैं उनको इंस्पेक्शन करेंगे, इंस्पेक्शन, ठीक है। यहाँ पे आपको एक चीज़ और नोटिस करने वाली बात है कि ये जो इंस्पेक्शन हो रही है वो सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेटेजिक साइट्स के लिए हो रही है, टैक्टिकल के लिए नहीं हो रही है। यानी कि जो युद्ध फ्रंट पे है, जो बैटल फ्रंट है, उसके लिए नहीं हो रहा है, जो डीप में जाके जा सकते हैं सिर्फ उसके लिए हो रहा है, स्ट्रेटेजिक के लिए हो रहा है। तो आप जो अमेरिका जो है वो russia की 18 साइट्स पे जाके इंस्पेक्शन कर सकता है, russia भी जो है वो अमेरिका की लगभग 18 साइट्स पे आके इंस्पेक्शन कर सकता है, ठीक है। और उस इंस्पेक्शन के अंदर वो क्या क्या देखेंगे, वो देखेंगे वहां उस कंट्री में जो मिसाइल है उस मिसाइल के ऊपर जो है कितने वॉरहेड जो है वो अटैच हैं, वो 10 से ज़्यादा नहीं हो सकते, ठीक है, 10 से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो ये जो है वो, वो इस तरह से किया जाता है। उसके अलावा हर कंट्री दूसरे कंट्री को जो है वो अपने अपने जो स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर साइट्स हैं उनकी लिस्ट देती है, उनकी लोकेशन की लिस्ट देती है कि वो कहाँ पे एस्टेब्लिश हैं, वो सब भी किया जाता है। अगर कोई कंट्री कोई नया वॉरहेड इंक्लूड कर रही है अपने ऑलरेडी जो आर्सेनल है उसके अंदर, उसकी इंफॉर्मेशन भी, प्रायर इंफॉर्मेशन जो है वो दूसरी कंट्री को दी जाती है, ठीक है। तो ये कुछ इतने बढ़िया प्रोविज़न हैं जिसकी वजह से ये TREATY जो है बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुली, इन्होंने जो है बायलेटरल कंसल्टेटिव जो है कमीशन भी बनाया।
जो हर साल जो है साल में दो बार जो है जेनेवा में मीटिंग करता है और एक दूसरे दोनों कंट्री जो है वो क्या क्या इसमें स्टेप्स ले रही हैं, कैसे कैसे इंप्लीमेंटेशन हो रही है, उसके बारे में प्रॉपर बात करता है। तो ये था हमारा पूरा ये new start treaty. न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि 2021 में ये एक्सपायर हो रही थी, लेकिन अभी बिना किसी कंडीशन के इसको 2026 तक एक्सटेंड कर दिया गया है, क्योंकि ये भी इसके प्रोविजन के अंदर था कि जब ये TREATY एक्सपायर हो जाती है तो एक बार में इसको आप पाँच साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हो। तो russia और अमेरिका ने इसको भी पाँच साल के लिए एक्सटेंड कर दिया है। तो ये बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है। इंडिया ने इसका बहुत स्वागत किया है इस न्यूज़ का, क्योंकि पूरी दुनिया में पीस को कायम करने के लिए बहुत ही बढ़िया TREATY जो है वो काम आएगी। So that is the thing. तो यहाँ पे आपको तीन TREATY पे फोकस करना है। एक है आपकी स्टार्ट वन TREATY जो 1995 में जो है एनफोर्स हुई थी, 2009 में वो एक्सपायर हो रही थी। दूसरी है आपकी सोर्ट TREATY जो 2012 में एक्सपायर हो रही थी, लेकिन उसके एक्सपायर होने से पहले ही एक new start treaty हम लोग लेके आए थे। ठीक है, तीनों की अलग अलग कंडीशन है, अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स हैं। ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए जो है अलग अलग इन्होंने प्रोविजंस दिए हुए हैं, जो कि आपको यहाँ पे दे दिया गया है। अगर आप चाहते हो कि आपको इसकी पूरी पीडीएफ मिले तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आपको इसकी कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी। आप हमारी वेबसाइट पर जाके भी विजिट कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको ये नोट्स आपको प्रोवाइड हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो that is all for the day. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, इसको जितना ज़्यादा हो सके आप स्प्रेड करें, क्योंकि स्प्रेड करने से ही नॉलेज बढ़ता है। Thank you very much and all the best.